ये देखिए रबड़ीदार साबूदाने की खीर एकदम परफेक्ट, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में। कोई कह सकता है कि ये खीर पाँच मिनट में बनी है, लेकिन मैं आपको बना के दिखाऊंगी। हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है मेरे चैनल Swad + में। तो आज Swad + में बनने जा रहा है साबूदाने की खीर। तो चलिए करते हैं recipe स्टार्ट। तो ये देखिए मैंने लिया है साबूदाना, तो ये मीडियम साइज वाला साबूदाना है। अब इसको हम धो लेंगे। तो साफ पानी डाल के इसको दो पानी हमें धोना है, जिससे इसके ऊपर का जो माड़ होता है वो निकल जाए। इस तरीके से खीर बनाने से आपकी खीर कभी भी ख़राब नहीं होती, ना ही दूध डालने पे फटती है। तो साबूदाने को मैंने धो लिया है। अब इसके बराबर पानी करके मैं इसको दस से बारह घंटे के लिए सोख करके रख दूंगी। तो सोप इतना करना है कि साबूदाना हमारा अच्छे तरीके से गल जाए। ये देखिए इस तरीके से मैश करें तो मैश हो जाए। चलिए तो अब इसको बनाते हैं। मैंने लिया एक भगोना, उसमें डाल दिया थोड़ा सा पानी ताकि हमारा दूध नीचे ना बैठे। तो मैंने लिया है करीब एक लीटर दूध, ये फुल क्रीम दूध है। तो दूध को बढ़िया से उबाल आने देते हैं। एक दो मिनट उबलने के बाद ही हम डालेंगे इसमें साबूदाने। तो इनको कर देंगे बढ़िया से मिक्स। तब इसके उबलने का इंतज़ार करते हैं। दूध हमारा पहले से उबला हुआ तो इसको फटने का या नीचे बैठने का कोई टेंशन ही नहीं है। जब हम इस तरीके से साबूदाना भिगा के खीर बनाते हैं तो हमारा साबूदाना कभी भी नीचे नहीं बैठता। चाहे हम इसको एक बार भी ना चलाएं तो भी ये नीचे नहीं बैठेगा, ना ही जलेगा। जब हम डायरेक्ट साबूदाना को धो के दो चार मिनट रख के बना देते हैं तो साबूदाना पकने में भी टाइम लगाता है और नीचे भी बैठता है, काफ़ी दिक्कत होती है। इस तरीके से साबूदाना आप बनाइए, मुश्किल से पाँच मिनट में ही आपकी खीर एकदम से रबड़ीदार तैयार हो जाती है। तो ये देखिए कितनी अच्छी खीर में उबाल आ गई है। तो इस तरीके से थोड़ा सा हम इसको कर देंगे मिक्स, क्योंकि बीच बीच में मिक्स करते हैं रहना इसलिए ज़रूरी है ताकि दूध हमारा नीचे ना गिरे। तो जब तक हमारा खीर उबल रहा है तब तक हम कर लेते हैं ड्राई फ्रूट को थोड़ा सा सेलो फ्राई। तो मैंने रख दिया एक कढ़ाई, उसमें डाला है थोड़ा सा घी। अब इसमें डालेंगे अपने कटे हुए ड्राई फ्रूट। तो मैंने लिया है थोड़ा सा काजू, थोड़ा सा चिरौंजी, थोड़ा सा किशमिश बादाम मुझे थोड़ा कम ही पसंद आता है खीर में तो बादाम को मैं रोस्ट करके कूट के उसको रखती हूँ ताकि उसको ऐसे ही डाल दूँ, क्योंकि बादाम ऐसे डालने से फिर बाद में उसका छिलका उतर के खीर में दिखता है अच्छा नहीं लगता। तो आप अपने पसंद से ड्राई फ्रूट डालिए, अगर चाहें तो आप स्किप भी कर सकती हैं। बिना ड्राई फ्रूट के भी साबूदाने की खीर काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनती है। तो ये देखिए खीर में बढ़िया सा उबाल आ रहा है, खीर हमारा लगभग पकने वाला है। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो चीनी आप अपने मुताबिक ही डालिए, क्योंकि किसी को कम मीठा पसंद होता है, किसी को थोड़ा ज़्यादा। तो आप उसी हिसाब से इसमें मीठा डालिए। अब मैंने डाल दिया थोड़ा सा इसमें ड्राई फ्रूट। तो इसको डाल के ये देखिए कितनी गाढ़ी गाढ़ी सी खीर तैयार हुई है। तो खीर लगभग हो चुका है। अब मैं करती हूँ गैस को बंद। तो गैस को बंद कर दिया है। अब ऊपर से डाल देंगे हम अपने दरदरे कुटे हुए बादाम, वो थोड़ी सी इलायची जिसको मैंने कूट के ले लिया है। तो ये लीजिए तैयार है साबूदाने की गर्मा गर्म खीर। तो ये recipe आपको कैसी लगी, पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और शेयर करना ना भूलिए। वीडियो पूरा देखने के लिए thank you.